CUET में तीन सेक्शन है, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी, पर एक ही सेक्शन है जो कि एक्चुअल में आपका Admission कराएगा। कौन सा है वो सेक्शन और कैसे उस सेक्शन में पार पाना है, बात करते हैं इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। CUET common university entrance test. भैया ये टेस्ट आने के बाद ट्वेल्थ क्लास की इंपॉर्टेंस बिल्कुल अनाथ बच्चे की तरह हो गई है। हमें नहीं पता कि बारहवीं में नंबर लाना कितना जरूरी है, हमें कहीं भी आइडिया नहीं है कितने नंबर लाने, क्यों लाने, किस लिए लाने। कोई बोल रहा है पचास परसेंट ले आओ चलेगा, कोई बोल रहा है साठ ले आओ, कोई बोल रहा है सत्तर ले आओ, कोई बोल रहा है अस्सी ले आओ, कोई बोल रहा है पूरे के पूरे लाओ। छोड़ो उसको। अभी अभी बात करते हैं CUET के बारे में। ये वो एग्जाम है जो कि आपको college के अंदर एंट्रेंस दिलवाएगा, यानी कि बारहवीं के नंबर के हिसाब से college में एंट्रेंस नहीं होगी। बारहवीं के नंबर के बाद एक एंट्रेंस टेस्ट होगा जो कि सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज को एक पायदान पे लाके खड़ा कर देगा। अब आप उस टेस्ट के अंदर अपीयर हो, उसके जो नंबर आएंगे उन नंबर के हिसाब से आपको Admission जो है मिल रहा होगा। अब जो ये टेस्ट है इसके अंदर तीन सेक्शन है, section A, section B, section C. पर आप सभी के लिए एक ऐसा सेक्शन है जो कि एक्चुअल में Admission कराएगा, जिसके ऊपर हम लोग ध्यान बिल्कुल भी नहीं दे रहे हैं। आज ध्यान से सुनना जो कुछ भी बोल रहा हूं। सेक्शन ए जैसा कि आप सभी को पता है, आ, पार्ट ए बोलते हैं, चलो सेक्शन ए नहीं बोल रहे इसको, section one, section two, section C बोल रहे हैं। इसके अंदर पार्ट तुम्हारा वन और बी होगा, फिर कंफ्यूज हो गए और ठीक है। तो सेक्शन ए के अंदर पार्ट ए है, पार्ट बी है, इसके अंदर तेरह है, इसके अंदर बीस लैंग्वेज है। ये पूरा का पूरा लैंग्वेज बेस्ड टेस्ट होने वाला है, ठीक है। ये सारी की सारी वो लैंग्वेज जो भारत के अंदर चलती है, इंक्लूडिंग इंग्लिश, ये सारी वो लैंग्वेज है जो कि फॉरेन के अंदर चलती है, ठीक है। ये लैंग्वेज का टेस्ट है। यहां पर कॉम्प्रिहेंसिव इधर उधर ऊपर नीचे पैरा ऐसे इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे। ये सबके लिए लैंग्वेज बेस्ड होने वाला है। मेजरली लोग इसमें इंग्लिश सिलेक्ट करेंगे, हिंदी सिलेक्ट करेंगे, कुछ लोग जो रीजनल के अंदर जाना चाहते हैं वो रीजनल लैंग्वेज सिलेक्ट कर रहे होंगे। That's okay, that's normal, that's very common. यहां नंबर बराबर ही है। जी हां, अगर आप सेक्शन ए की बात कर रहे हैं, सेक्शन वन की बात कर रहे हैं, तो यहां नंबर बराबर ही आएंगे, ज्यादा फ्लक्चुएशन ऑफ नंबर नहीं मिलेगा। जो तुम्हारा सेकंड सेक्शन है जिसको हम डोमेन बेस्ड सेक्शन कहते हैं, कि ये वो सेक्शन है जिसके अंदर तुम्हारे नंबर कम ज्यादा होंगे, मेरा मानना है नहीं होंगे, क्योंकि डोमेन के अंदर आपके वो सब्जेक्ट्स हैं जो आप क्लास ट्वेल्थ के अंदर पढ़ चुके हैं। कक्षा बारहवीं एनसीईआरटी क्लियर कट नोटिफिकेशन में दे दिया गया है, क्लास ट्वेल्थ एनसीईआरटी के हिसाब से डोमेन सब्जेक्ट्स होंगे। अच्छी बात है, चलो बहुत बढ़िया, अच्छी बात है होंगे। बट एक बात आपने सोची, ये डोमेन सब्जेक्ट सबने पढ़े हुए हैं और हम सभी कक्षा बारहवीं का बोर्ड एग्जाम देके ही निकलेंगे, तो सबके लिए ये कुछ हद तक कॉमन रहेगा। ये भी Admission का बेसिक क्राइटेरिया डिसाइड नहीं करेगा। इसके अंदर आप तीन से लेकर छह सब्जेक्ट के बीच में कितने भी सब्जेक्ट ले सकते हैं और इसी के हिसाब से आपका आगे एंट्रेंस होगा, यानी कि आगे college में Admission होगा। एक ऐसा सेक्शन जो कि बिल्कुल अंडरडॉग है, जिसके बारे में कोई बात तक नहीं कर रहा क्योंकि किसी को उसके बारे में पता ही नहीं है, वो एक लौता ऐसा सेक्शन है जो कि आपके मार्क्स डिफाइन करेगा, and that is section number three, जिसको हम जनरल पेपर कहते हैं, जो कि सभी बच्चों के लिए कॉमन होगा, चाहे आप साइंस के हो, आर्ट्स के हो, कॉमर्स के हो, सबके लिए कॉमन एग्जाम होगा। इसके अंदर टोटल 75 क्वेश्चंस आप लोगों को देखने को मिलेंगे, जिनमें से तुम्हें 60 अटेम्प्ट करने हैं। अच्छा, कमाल की बात यह है, तुम्हें इसको करने के लिए मिलेंगे 60 मिनट, ओनली 60 मिनट्स। अब आप बोलोगे सर 60 क्वेश्चन है, 60 मिनट मिलेंगे, एक मिनट एक क्वेश्चन को, वेरी नॉर्मल, बट ऐसा नहीं है। तुम्हें यहाँ पर 75 क्वेश्चन मिल रहे हैं जिनमें से तुम्हें 60 करने हैं। इसका मतलब समझते हो कि जो 15 क्वेश्चन तुम छोड़ोगे उसको एटलीस्ट एक बार पढ़ोगे, तभी तो तुम्हें समझ में आएगा कि ये क्वेश्चन तुम्हें आता भी है या नहीं आता। यानी मैक्स टू मैक्स तुम्हें सेक्शन सी के अंदर एक क्वेश्चन को करने के लिए, सॉल्व करने के लिए, क्योंकि ये तो सारे वही हैं, एप्टीट्यूड और ये और वो और मैथमेटिक्स और ये अकड़ अकड़ वही वाले क्वेश्चन होंगे, तो इन सबको करने के लिए तुम्हें अप्रोक्सीमेटली 40 सेकंड मिल रहे होंगे क्वेश्चन को रीड करने के लिए, उसके ऑप्शंस देखने के लिए, उसके ऑप्शंस को देखकर आंसर निकालने के लिए, उसको टिक करने के लिए, और उसको फिर अपने कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर बटन दबाने के लिए। तो यहाँ पर जो ये तुम्हारा सेक्शन नंबर थ्री है ना, ये सबसे ज्यादा गड़बड़ सेक्शन है और यही वो सेक्शन है जो कि तुम्हारे लिए Admission का प्राइम क्राइटेरिया डिसाइड कर रहा होगा, क्योंकि आज से पहले किसी भी बच्चे ने ये वाला कॉन्सेप्ट अपनी कक्षा बारहवीं तक नहीं पढ़ा है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको CUET के थ्रू एक सबसे बेहतरीन एक ड्रीम college के अंदर एंट्रेंस मिले, तो बालकों अभी से सुन लो, तुम्हें सेक्शन सी पे फोकस डालना है, आज अभी इसी वक्त इसी समय से डालना है, चाहे कहीं से भी करो। मैं यहाँ पर यह नहीं कहूँगा कि नहीं मेरे थ्रू ही करो, मैं तो खैर नहीं कराऊँगा, मैं क्यों कराऊँगा भाई, मेरी एक्सपर्टीज उसमें नहीं है, इसलिए मैं आपसे सेक्शन सी में कनेक्ट नहीं कर पाऊँगा, मेरी एक्सपर्टीज इसमें है तो मैं इसमें आपसे कनेक्ट कर पाऊँगा, ठीक है ना। पर जिसकी एक्सपर्टीज है आप उससे जाके पढ़ सकते हैं। देखो हर जगह जाना जरूरी नहीं होता। विराट कोहली को बोलो भाई एक काम कर, बैडमिंटन में वर्ल्ड चैंपियन बन जा, तो बोलेगा ए भाई मैं अच्छे खासे 1100 करोड़ की मेरी वैल्यूएशन है, मैं उसमें खुश हूं, मैं नहीं जाना चाहता बैडमिंटन के लिए, ठीक है। तो सेम वही कॉन्सेप्ट है कि अगर आप चाहें कि आपके कक्षा बारहवीं के डोमेन सब्जेक्ट्स वाले टीचर्स जो है ना आपको पूरा का पूरा पढ़ा दें ये, तो ये पॉसिबल नहीं। They will guide you, they will help you, I will guide you, I will help you in all these क्या कहते हैं General Test के अंदर, बट फॉर स्पेसिफिक स्टैंडर्डाइज पूरे स्ट्रक्चर के साथ तैयारी के लिए you need to go with the expert. So if you want to go for any coaching institute आप जा सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ क्लियर कर बता रहा हूं कि इसके लिए you need to go, चले जाना इसलिए नहीं बोल रहा कि कोई रीजन है, सिर्फ इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये तुम्हारे Admission डिसाइड करेगा, तुम्हारी 12 साल की मेहनत डिसाइड करेगा। अगर यहां वाली मेहनत में कुछ थोड़ा सा भी चूक गए ना बालक, तो पूरे 12 साल खराब हो जाएंगे। वो मत कर देना बस, वो एक है ना एक छोटा सा वो जिंदगी भर मलाल रह जाएगा कि शायद मैं कर सकता था, पर एक अकड़ के चक्कर में मैं फंस गया और हो गया, ठीक है। अगर मेरे थ्रू, मतलब मेरे थ्रू तो क्या, मेरी टीम जो मैंने एक्सपर्ट्स की टीम, हमारी टीम ने पूरी एक ऐसा इकोसिस्टम जनरेट किया है जहां पर आप एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट CUET से पहले कई बार इस CUET को देंगे, जहां पर एक्सपर्ट्स के साथ आप लोग तैयारी करेंगे मेरी गाइडेंस के अंदर। So we will be giving you a dream offer for all of you. तो भैया ये जो CUET का जो सेक्शन सी है ना, इसको मैंने इसके साथ मर्ज किया है और एक नया कॉन्सेप्ट निकाला जिसको हम बोलते हैं part A, CUET part A, ठीक है। तो इसकी जो फीस हम लोगों ने रखी थी वो थी दस हजार रुपए, ठीक है, which is a very common fees, कोई बड़ी बात नहीं है। आप लोग पच्चीस पच्चीस हजार रुपए भी दोगे इसके लिए, यहां नहीं दोगे कहीं और बीस हजार रुपए पच्चीस हजार रुपए दोगे, बट क्योंकि आप बारहवीं के अंदर ऑलरेडी बहुत पैसा लगा चुके हो, सो ये दस हजार रुपए लेना मेरे दिल को भी नहीं भाएगा, क्योंकि हम ऑलरेडी दस बारह हजार रुपए पूरे कक्षा बारहवीं के लिए ले चुके हैं, ठीक है। और इसकी तैयारी आपको दो तीन महीने ही करनी है। तो इसके लिए टॉप 500 को हम दे रहे थे, जिसमें से ऑलरेडी डेढ़ सौ दो सौ निकल चुके हैं। टॉप 300 को, 300, 350 अप्रोक्सीमेटली बचे हैं, तो 300-400 लोगों को हम ये 10,000 के अंदर मिलने वाला सेक्शन सी और लैंग्वेज, इन दोनों का एक कंबाइंड कोर्स जिसके अंदर एक्सपर्ट्स पढ़ा रहे होंगे, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के थ्रू करा रहे होंगे और सारी तैयारी स्टैंडर्डाइज स्ट्रक्चर्ड वे में करा रहे होंगे, वो 10,000 की जगह अगर आप उन 350 में से कुछ एक लोग हैं तो आपको मिलेगा मात्र चार हजार रुपए, मात्र चार, मतलब सिक्सटी परसेंट ऑफ। और इसके बावजूद तुम मेरे थ्रू आए हो ना, तो एक फायदा मेरे से ले जाना, वो है GAURAVJ। जैसे ही आप GAURAVJ लगाते हो ये 3600 हो जाएगा, और अगर आप Unacademy पे हो तो कुछ कॉइन्स आपके पास होंगे, वो लगा दो 3200 के आसपास हो जाएगा। ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जो दिल से चाहते हैं कि हमें Admission चाहिए। We fight for it because पता है गम कब होता है? जब ऐसा लगता है कि यार दो नंबर के लिए मैं रह गया, वरना आज मैं कहीं होता। ऑल्दो college हमारा फ्यूचर डिसाइड नहीं कर सकते, जिसको करना है वो करेगा, बट एक स्टार्टिंग पुश जो होता है ना गाड़ी में, जो फर्स्ट गियर जो काम करता है ना, पांचवा गियर कितना ही बेहतर स्पीड में चला ले, पर गाड़ी उठाने का काम पहला गियर ही करता है। सो पहला गियर आप लोगों के लिए है और टॉप 300 टू 350 एडमिशंस बाकी हैं जो कि हम इसके अंदर ले रहे होंगे। ये कुछ समय के लिए ही है, इसके बाद ये प्राइस वापस से इतना हो जाएगा क्योंकि इसको अफोर्ड करना मुश्किल है। ये मैं लॉस खा के आप लोगों को दे रहा हूं, ठीक है। टाइमर शुरू हो चुका है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आप चाहते हैं कि डोमेन भी आपको पढ़ना है, चाहो तो पढ़ो, मैं मना नहीं करूंगा उसमें, पर ये नहीं है कि मैं कह रहा हूं जबरदस्ती पढ़ना है। तुम अगर खुद पढ़ सकते हो दैट्स ग्रेट. तुम्हें कंफ्यूजन है तो डोमेन लेने के लिए भी वो प्राइस बीस हजार का होता है दोनों का, मतलब डोमेन और ये तीनों, जो अभी कट के सात हजार दो सौ यूजिंग कोड GAURAVJ पे हमने लाके खड़ा कर दिया है। So it's totally up to you, आप कौन सा लेना चाहते हो। डिस्क्रिप्शन में सबके लिंक है, बैचेस शुरू हो रहे हैं। So that's all from my side. लग जाओ काम पे, जो सोचा है वो करेंगे, जिस college में Admission के लिए सपने देखे हैं उस सपने को साथ मिलकर पूरा करेंगे। मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो के साथ। Till then guys, keep on watching. Good night, bye bye, नमस्कार।